Hello everyone, easy physics by N K channel पर आप सभी बच्चों का एक बार पुनः बहुत बहुत स्वागत है। काफ़ी लंबे समय के इंतज़ार के बाद आज बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए जो कम किया गया 30% का जो सिलेबस कम हुआ है, उसके बाद आपका जो नया सिलेबस है वो राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर के द्वारा जारी कर दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए केवल फिजिक्स में जो 30% सिलेबस कम किया गया है उसकी अपन चर्चा करेंगे और इस पीडीएफ में हर एक विषय के लिए कम किया गया जो सिलेबस है वो यहाँ पे दिया गया है। यदि इस पीडीएफ को आप प्राप्त करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप लिंक के ऊपर जाकर के आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर हमें फॉलो कर सकते हैं। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर ने बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए जो सिलेबस कम किया है उसके बारे में आज अपन चर्चा करेंगे। बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए संक्षिप्तीकृत पाठ्यक्रम कक्षा 12 और आज की इस वीडियो में हम केवल भौतिक विज्ञान का जो पाठ्यक्रम कम किया गया है उसके बारे में चर्चा करेंगे और वीडियो के एंड में हम चर्चा करेंगे कि जो बाकी का पाठ्यक्रम रखा गया है उसको आप किस तरह से तैयार करें ताकि आप अधिक से अधिक नंबर प्राप्त कर सकें। यानी टोटल जो छप्पन नंबर का आपका जो थ्योरी का एग्जाम होता है उसमें आप किस तरह से तैयारी करें तो आपको अधिक से अधिक अंक प्राप्त हो सकते हैं। और प्रैक्टिकल के लिए कौन-कौन से टॉपिक्स हैं वो चेंज किए गए हैं, क्या फॉर्मेट चेंज किया गया है, पूरी हर एक बात को अच्छे तरीके से क्लियर करते हैं। चलिए अब हम पहुंच गए हैं फिजिक्स के सिलेबस के ऊपर। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर ने बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए संक्षिप्तीकृत पाठ्यक्रम जारी किया है फिजिक्स का और विषय कोड है 40। इसको आपको याद रखने की, ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। कक्षा 12 की इस विषय में दो प्रश्न पत्र, एक सैद्धांतिक यानी जो आपकी लिखित परीक्षा होती है और एक प्रायोगिक यानी जो आपकी प्रैक्टिकल एग्जाम होती है, वो दो परीक्षाएं होंगी। जो परीक्षार्थी है, स्टूडेंट है, उसको दोनों पेपर के अंदर अलग-अलग उत्तीर्ण होना आवश्यक है। परीक्षा के अंदर किस तरह इसका फॉर्मेट रखा गया है, जो थ्योरी का एग्जाम होगा वो आपका सवा तीन घंटे का होगा। टोटल छप्पन नंबर के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और चौदह नंबर हैं वो सत्रांक के रूप में आपके विद्यालय से भेजे जाएंगे और कुल मिलाकर के सत्तर नंबर का आपका थ्योरी का एग्जाम हो जाता है। चार घंटे का समय रहेगा आपका प्रैक्टिकल एग्जाम के लिए। प्रैक्टिकल एग्जाम कब होंगी? सामान्यतः हर वर्ष जो होता है वो 26 जनवरी के बाद में स्कूलों में प्रैक्टिकल एग्जाम्स होती हैं। इस वर्ष क्या फॉर्मेट रहेगा उसके लिए जो भी अपडेट आएगी आपको हमारे चैनल के ऊपर 100% सही न्यूज़ जो है वो आपको उपलब्ध करवा दी जाएगी। ये 30 नंबर का प्रैक्टिकल होगा, 30 नंबर का प्रैक्टिकल एग्जाम होना है। कितने प्रैक्टिकल आपको परीक्षा में लिखने हैं, आपको अपने रिकॉर्ड में कितने प्रैक्टिकल लिखने हैं, किस तरह से आपको लिखना है, आज के इस वीडियो में अपन हर एक टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे।
जैसा कि आपको पता है कि NCERT की जो फिजिक्स है उसमें टोटल 14 चैप्टर्स हैं और इस वर्ष बोर्ड ने इन 14 चैप्टर्स में से 5 चैप्टर को कंप्लीट रूप से हटा दिया है। पिछले वर्ष 2021 का जब पेपर हुआ था उस समय बोर्ड ने कुछ चैप्टर्स के कुछ भाग हटाए थे, यानी पहले चैप्टर्स में से कोई टॉपिक हटा दिया, दूसरे चैप्टर में से कोई अलग टॉपिक हटा दिया। लेकिन इस वर्ष बोर्ड ने बहुत अच्छी तरह से सोच समझ करके और बहुत अच्छा फॉर्मेट है वो तैयार किया है। यानी आपको कंप्लीट रूप से 5 चैप्टर जो हैं वो नहीं पढ़ने हैं, तो 14 में से 5 घटा दें तो आपको टोटल 9 चैप्टर का अध्ययन करना है। बोर्ड में जो 56 नंबर का पेपर आएगा वो इन 9 पाठों में से आएगा। बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम रहती है कि सर कौन-कौन से चैप्टर्स में से न्यूमेरिकल आते हैं, उसके बारे में भी अपन डिस्कस करने वाले हैं। NCERT की फिजिक्स का जो पहला चैप्टर है विद्युत आवेश और क्षेत्र, ये आपका 5 नंबर का पूछा जाएगा। अगर हम RBSE की बुक की बात करें तो ये दो जो चैप्टर है वो दो पाठों के रूप में टूटा हुआ था, पहला पाठ और दूसरा पाठ। पहले पार्ट में आप आवेश और विद्युत क्षेत्र के बारे में पढ़ते थे और दूसरे पार्ट में आप गाउस के अनुप्रयोगों के बारे में पढ़ते थे, जो कि आपका केवल एक ही चैप्टर रखा गया। तो यदि आप फिजिक्स के हर एक टॉपिक को हाथ से लिखे हुए नोट्स के साथ बेहतरीन पढ़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के आप सिलेबस मिलाते जाइए और पहला और दूसरा पार्ट जो हमारे RBSE के पाठ्यक्रम के अकॉर्डिंग हमने तैयार किया था, सेम टॉपिक्स हैं, कोई चेंज नहीं है। देखिए बच्चों, मैं एक बात आपको बताना चाहता हूं कि बच्चों के दिमाग में ये बात बैठा दी जाती है कि सिलेबस चेंज हो गया। फिजिक्स कभी भी चेंज नहीं होती है बेटा। गुरुत्वाकर्षण का जो नियम है वो वही रहना है। आप चाहे NCERT की फिजिक्स लगा दो, चाहे कोई सी भी फिजिक्स लगा दो, नियम जो है वो सेम ही रहना है। तो ये पहला पार्ट जो है वो आपको हमारे प्लेलिस्ट में पहले और दूसरे पार्ट के रूप में मिल जाएगा। बोर्ड परीक्षा में आपसे 5 नंबर का पूछा जाएगा। इसके बाद में आपकी NCERT की बुक में जो दूसरा चैप्टर है स्थिर वैद्युत विभव और धारिता, ये RBSE की बुक में तीसरा और चौथा चैप्टर हुआ करता था और दोनों चैप्टर बिल्कुल सेम एच it is आपके NCERT की बुक में है और इनमें किसी तरह का कोई चेंज नहीं हुआ है। ये भी आपसे बोर्ड परीक्षा में 5 नंबर के पूछे जाएंगे। हर एक टॉपिक को बहुत बेहतरीन तरीके से हमने एक्सप्लेन करने का प्रयास किया है। यदि आप वीडियो जाकर के देखेंगे और आपको अगर अच्छा लगेगा तो हमें बड़ी प्रसन्नता होगी और आप अपना जो फीडबैक है, कमेंट है, वो वीडियो के अंदर जरूर लिखें ताकि हम आपको और बेहतरीन मटेरियल प्रोवाइड करवा सकें। इसके बाद में जो तीसरा चैप्टर धारा, विद्युत धारा जो है वो आपके RBSE की बुक में चैप्टर नंबर 5 हुआ करता था, जो यहाँ पे कंप्लीट रखा गया है। ये भी आपसे बोर्ड परीक्षा में 6 नंबर का पूछा जाएगा। इनमें किसी तरह का कोई करेक्शन नहीं किया गया है। सारे RBSE के जो टॉपिक्स हैं वो यहाँ पे रखे गए हैं, कोई भी टॉपिक नहीं हटाया गया है। इसके बाद में चैप्टर नंबर 4 जो NCERT की बुक में है, गतिमान आवेश और चुंबकत्व, ये आपके RBSE की बुक में चैप्टर नंबर 6 हुआ करता था। NCERT की बुक में चैप्टर नंबर 4 है, ये आपको 5 नंबर का बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा। यदि आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के चैप्टर नंबर 6 देखेंगे तो आपको ये चौथा चैप्टर है वो कंप्लीट मिल जाएगा। हर एक टॉपिक आपको बहुत क्लियरली एक्सप्लेन किया हुआ मिलेगा।
एक बार जाकर के आप यदि वीडियो चेक करेंगे तो हमें पूरा विश्वास है कि आपको हर एक टॉपिक है वो बहुत आसान भाषा में समझ में आएगा। पिछले लॉकडाउन में हमने जब ये काम शुरू किया था तो बच्चों को बहुत पसंद आया और उसी मोटिवेशन की वजह से हमने NCERT की और RBSE की फिजिक्स का हर एक टॉपिक जो है वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। इसके बाद में आप यहाँ पे बहुत ध्यान से देखें तो सर चैप्टर नंबर पाँच यहाँ पे हमें नजर नहीं आ रहा है, चैप्टर चार के बाद में सीधा चैप्टर छह नजर आ रहा है। तो पांचवां चैप्टर जो आपकी NCERT की बुक का है उसको कंप्लीट रूप से इस वर्ष के पाठ्यक्रम में से हटा दिया गया है, उसमें से कोई भी प्रश्न आपसे परीक्षा में नहीं पूछा जाएगा। क्लियर है? तो यहां पर विद्युत चुंबकीय प्रेरण, विद्युत चुंबकीय प्रेरण का जो चैप्टर है वो आपको कंप्लीट यहाँ पे चैप्टर नंबर छह के रूप में है, वो आपको तैयार करना है। RBSE की बुक में हमारी प्लेलिस्ट में भी आपको ये चैप्टर मिल जाएगा। बोर्ड परीक्षा में छह नंबर का ये आपसे पूछा जाएगा। इसके बाद में किरण प्रकाशिकी और प्रकाशिक यंत्र, आप RBSE की बुक में जाएंगे तो ऑप्टिक्स का जो पहला चैप्टर है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा और ये चैप्टर कंप्लीट रूप से यहाँ पे रखा गया है। आप ध्यान देंगे तो सर यहाँ पे चैप्टर नंबर सात और चैप्टर नंबर आठ जो NCERT की बुक का है वो यहाँ से रिमूव कर दिया गया है, यानी पांचवां चैप्टर और सातवां और आठवां चैप्टर, ये तीन चैप्टर यहां से हटा दिए गए हैं। किरण प्रकाशिकी में केवल आपसे एक ही चैप्टर पूछा जाएगा जो आपने कक्षा दस में पढ़ा होगा। याद करो, प्रकाश का अपवर्तन, प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ये सब चीजें आप लोगों को यहाँ पे रखी गई हैं और बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर है। बहुत सारी चीजें आप कक्षा दस में पढ़ के आए हैं और ये नौ नंबर का पूछा जाएगा। तो मेरा मानना यह है कि ये चैप्टर आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है। इसके बाद में यहाँ पे आप देखेंगे तो चैप्टर नंबर दस आप लोगों को नजर नहीं आ रहा है, वो भी इस वर्ष पाठ्यक्रम में से हटा दिया गया है। नीचे हम एक लिस्ट पढ़ेंगे कि कौन-कौन से चैप्टर्स को हटाया गया है, उसकी भी हम चर्चा करेंगे। ग्यारहवां चैप्टर जो है विकिरण और द्रव्य की द्रव्य द्वैत प्रकृति, ये भी आपसे छह नंबर का इस वर्ष परीक्षा में पूछा जाएगा। हर एक टॉपिक आप अपनी पाठ्य पुस्तक के पहले जो इंडेक्स दे रखी है वहां पे जाकर के आप इन चैप्टर्स को मिला लें। आप पेंसिल से उस इंडेक्स में टिक मार्क कर लें। ये जो स्कोर दे रखा है कौन सा चैप्टर कितने नंबर का पूछा जाएगा, ये भी आप अपने हाथ से वहां पे एंट्री कर लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। जब आप पढ़ाई करेंगे, रिवीजन करेंगे, तो आपको जब ये ध्यान रहेगा कि ये चैप्टर इतने नंबर का है तो आप उसको उसी हिसाब से पढ़ेंगे, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। अगेन यहाँ पे चैप्टर नंबर 12 आपको मिस नजर आ रहा है, मिसमैच है यहाँ पे, तो चैप्टर नंबर 12 यहाँ पे हटा दिया गया है और चैप्टर नंबर 13 जो नाभिक वाला चैप्टर है ये आपको यहाँ पे कंप्लीट रूप से रखा गया है, जो कि 6 नंबर का आपसे पूछा जाएगा। उसके बाद में चैप्टर नंबर 14 अर्धचालक और इलेक्ट्रॉनिकी, जो कि RBSE की बुक में चैप्टर नंबर 16 हुआ करता था, बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर है। फिजिक्स के स्टूडेंट के लिए ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको कंप्लीट रूप से पढ़ना चाहिए और ये बोर्ड परीक्षा में इस वर्ष 8 नंबर का आपसे पूछा जाएगा। तो कुल मिलाकर के इन अंकों को यदि हम जोड़ें तो ये आपका स्कोर हो जाता है 56 मार्क्स का। तो टोटल 56 नंबर का जो पेपर है वो इन 9 पाठों में से पूछा जाएगा। अब अपन एक बार देखते हैं कि कौन-कौन से पाठों को यहां से हटा दिया गया है।
परीक्षा 2022 के लिए विलोपित किए गए अध्याय इकाई का विवरण। पांचवां चैप्टर चुंबकत्व एवं द्रव्य, ये हटा दिया गया है। आप प्लेलिस्ट में जाकर के हेडिंग देखेंगे तो आप इस नाम के अकॉर्डिंग उस चैप्टर को आप हटा सकते हैं। कम से कम बोर्ड परीक्षा के लिए नहीं पढ़ना है। यदि आप ट्वेल्थ के बाद कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप नीट के स्टूडेंट हो, चाहे आप जेई के स्टूडेंट हो, या फिर किसी भी फील्ड में जाना चाहते हैं, तो मेरा सजेशन ये है कि आपको फिजिक्स का हर एक टॉपिक अच्छे तरीके से पढ़ना चाहिए। पहली बार आप जब पढ़ें, पूरा सिलेबस पढ़ें, जब आप रिवीजन पे जाएं दैट टाइम आप इन पांच चैप्टर्स को छोड़ सकते हैं, क्योंकि आपको कम से कम एक बार पढ़ा हुआ होगा तो ट्वेल्थ के बाद में जब आप इनको पढ़ेंगे तो आपको थोड़ा सा अच्छा लगेगा। यदि आप इन टॉपिक्स को कंप्लीट रूप से छोड़ देंगे तो आगे चल करके आपको फ्यूचर में कई तरह की प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ सकती हैं। चैप्टर नंबर सात प्रत्यावर्ती धारा, जो कि एक बहुत कठिन चैप्टर माना जाता था, बोर्ड परीक्षा में इस वर्ष के लिए इसको हटा दिया गया है। ये भी आप लोगों के लिए अच्छा स्कोर बनाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। उसके बाद में विद्युत चुंबकीय तरंगें, आरबीएसई की बुक में ये चैप्टर नंबर सत्रह हुआ करता था, इसको भी यहाँ पे कंप्लीट रूप से हटा दिया गया है। तरंग प्रकाशिकी, वेव ऑप्टिक्स, देखिए ऑप्टिक्स जो है, प्रकाशिकी जो है, वो दो पाठों से मिलकर के बनी होती थी। एक आपका होता था किरण प्रकाशिकी, जो यहाँ पे रखा गया है, इस वर्ष सिलेबस में है आपका चैप्टर नंबर नौ के रूप में। और ये जो चैप्टर नंबर दस तरंग प्रकाशिकी है, जिसमें प्रकाश के व्यतिकरण, विवर्तन और ध्रुवण की घटनाओं के बारे में आप अध्ययन करते हैं, ये भी थोड़ा सा कठिन चैप्टर हुआ करता था, इसको भी इस वर्ष हटा दिया गया है। उसके बाद में एटम परमाणु, ये बहुत आसान सा चैप्टर हुआ करता था, लेकिन इसको भी आपके सिलेबस में से हटा दिया गया है। तो मेरा मानना यह है कि ये जो 30% सिलेबस कम हुआ है, बोर्ड ने बहुत सोच समझ करके काफी सारा पाठ्यक्रम है वो आपके लिए इस वर्ष के लिए हटा दिया गया है, ताकि आप बोर्ड परीक्षा की बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं। तो आपको ये जो बाकी के नौ चैप्टर्स हैं इनको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ना चाहिए। हर एक टॉपिक आपको हमारे प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएगा। अब अपन बात करते हैं प्रैक्टिकल के लिए। देखिए थ्योरेटिकल सिलेबस है वो काफी कम किया गया है, लेकिन मेरा मानना यह है कि प्रैक्टिकल जो सिलेबस है उसका वजन, उसका कार्य आप लोगों के लिए कुछ बढ़ा दिया गया है। देखिए क्या क्या हो रहा है। वार्षिक परीक्षा के समय छात्रों के द्वारा सत्र पर्यंत यानी पूरे साल कार्य का जो प्रायोगिक अभिलेख यानी जो कॉपी, जो रिकॉर्ड, जो बुकलेट आप तैयार करते हो जिसमें आप सारे एक्सपेरिमेंट्स लिखते हो, वो पुस्तिका जमा करवाना अनिवार्य है। अब आपका जो फिजिक्स का सिलेबस है वो दो फिजिक्स की बुक्स हैं आपके पास, एक फर्स्ट पार्ट है और एक सेकंड पार्ट है। तो उसी तरीके से प्रैक्टिकल के अंदर भी दो सेक्शन तैयार किए गए हैं। छात्रों को कम से कम बारह प्रयोग अपने रिकॉर्ड में लिखने हैं। फर्स्ट फिजिक्स के छह प्रैक्टिकल हैं, दूसरी फिजिक्स के छह प्रैक्टिकल हैं, तो प्रत्येक अनुभाग में से छह छह एक्सपेरिमेंट हैं वो आप लोगों को अपनी कॉपी के अंदर लिखने हैं। इसी तरह से कुछ माइनर प्रैक्टिकल्स भी होते हैं, छोटी क्रियाकलाप भी होते हैं जिन्हें गतिविधियां कहते हैं। ये टोटल छह गतिविधियां लिखनी है। पहले सेक्शन में से तीन और दूसरे सेक्शन में से तीन गतिविधियां आपको अपनी कॉपी में लिखनी है। इसके लिए हम सेपरेट अलग से एक प्रैक्टिकल के रिगार्डिंग बहुत जल्दी वीडियो तैयार करेंगे और वो भी आप लोगों को अपलोड कर दिया जाएगा, बता दिया जाएगा। ये जो कार्य पुस्तिका है वो आपको अपने विद्यालय में आवश्यक रूप से जमा करवानी है। अब अपन चर्चा करते हैं कि प्रैक्टिकल जो परीक्षा है वो किस तरीके से होनी है। टोटल चार घंटे का समय दिया गया है और तीस नंबर का है। हर वर्ष ये भी तीस नंबर का हुआ करता था और समय भी आपका चार घंटे का होता था। परंतु एक बहुत महत्वपूर्ण परिवर्तन जो किया गया है वो ये है कि दो experiment, one from each section, दो बड़े एक्सपेरिमेंट आपको अपने प्रैक्टिकल एग्जाम के दौरान एग्जामिनर आपसे करवाएगा और हर एक सेक्शन में से एक एक्सपेरिमेंट आएगा। तो आपके पास पहले सेक्शन में छह एक्सपेरिमेंट थे, उनमें से आपको कोई एक एक्सपेरिमेंट परीक्षा में पूछा जाएगा। दूसरे सेक्शन में छह एक्सपेरिमेंट थे, उसमें से भी कोई एक एक्सपेरिमेंट पूछा जाएगा। बाकी सालों में, आज से पहले 2022 से पहले केवल एक एक्सपेरिमेंट बच्चों से परीक्षा में करवाया जाता था, लेकिन अब आपसे दो एक्सपेरिमेंट करवाए जाएंगे। दोनों सात-सात नंबर के होंगे, तो टोटल चौदह नंबर का स्कोर आपको यहां से करना है। तो ये वर्कलोड आप लोगों के ऊपर बढ़ गया है, आपको हर एक प्रैक्टिकल है वो बहुत अच्छे तरीके से तैयार करना चाहिए। उसके बाद में जो प्रैक्टिकल की फाइल आप लोग घर पे तैयार करोगे, स्कूल में जो डेली एक्सपेरिमेंट आप लोग करोगे, उसका जो रिकॉर्ड आप तैयार करोगे वो आप लोगों को अच्छे से तैयार करना है। बहुत नीट एंड क्लीन, साफ सुथरा होना चाहिए, उसकी जो रीडिंग्स हैं वो बहुत क्लियर होनी चाहिए। पांच नंबर का स्कोर आप लोगों को यहां से मिलने वाला है। उसके बाद में one activity from any section, आज से पहले के सालों में दो एक्टिविटी आपसे परीक्षा में, बोर्ड परीक्षा में पूछी जाती थी, लेकिन इस वर्ष केवल एक एक्टिविटी आपसे पूछी जाएगी, वो पहले या दूसरे किसी भी सेक्शन में से हो सकती है। जो छह एक्टिविटी आप लोग अपनी कॉपी में करेंगे उनमें से कोई एक एक्टिविटी है वो बोर्ड परीक्षा के दौरान आपसे पूछी जाएगी, जो कि तीन नंबर की होने वाली है। उसके बाद में एक आपको इन्वेस्टिगेटरी प्रोजेक्ट तैयार करना है, जो कि पहले नहीं हुआ करता था। इन्वेस्टिगेटरी प्रोजेक्ट में आपको क्या करना है उसका भी एक सेपरेट वीडियो आप लोगों को अपलोड कर दिया जाएगा, जो कि तीन नंबर का रहने वाला है। ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स में सौ में से सौ नंबर की तैयारी हम लोग हमारे चैनल के ऊपर करवाते हैं। आप प्लेलिस्ट में जाकर के हर एक वीडियो को पढ़ेंगे। एक प्रैक्टिकल का सेपरेट प्लेलिस्ट तैयार करी गई है जिसमें हर एक एक्सपेरिमेंट हमने पहले से अपलोड कर रखा है। छोटे-छोटे जो इक्विपमेंट होते हैं, जो उपकरण होते हैं, वोल्टमीटर है, गैल्वेनोमीटर है, वो किस तरह से वर्क करते हैं, हर एक चीज़ को फंडामेंटली हमने वहाँ पे क्लियर किया है। उम्मीद करते हैं कि यदि आप वीडियो से पढ़ेंगे तो आपको बेहतरीन समझ में आएगा। और आपको कैसा लगेगा हमारा वीडियो उसके रिगार्डिंग आप प्लीज़, आपसे अनुरोध है, कमेंट जरूर लिखें। जो भी सुझाव है आप लिखेंगे तो हम आपको और बेहतरीन जो स्टडी मटेरियल है वो उपलब्ध करवा सकेंगे। उसके बाद में एग्जामिनर आपसे एक छोटा इंटरव्यू लेता है, सामने बिठा करके एक छोटा सा इंटरव्यू लेता है 10-15 मिनट का, जिसमें आपसे अपने एक्सपेरिमेंट से जुड़े हुए, एक्टिविटी से जुड़े हुए और प्रोजेक्ट से जुड़े हुए क्वेश्चंस पूछेगा, जो कि आपसे 5 नंबर का निर्धारण करेगा। तो इस प्रकार से टोटल आपका एक्सपेरिमेंट जो प्रैक्टिकल है वो आपको 30 नंबर दे करके जाएगा। 56 नंबर आपका थ्योरी का प्रैक्टिकल होगा, 14 नंबर आपके विद्यालय से सेशनल में से भेजे जाएंगे और 30 नंबर का आपका प्रैक्टिकल एग्जाम होगा। तो टोटल फिजिक्स के 100 नंबर का क्राइटेरिया ये रहने वाला है। प्रैक्टिकल के बारे में जो अलग जानकारी है वो सेपरेट वीडियो में दी जाएगी, अन्यथा आज का वीडियो बड़ा हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो में कौन-कौन से टॉपिक्स हटाए गए हैं, क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं, इसके बारे में हमने जानकारी प्राप्त करी है। अब एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक जो आता है वो ये आता है कि सर कौन से चैप्टर में से न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं। तो ये जो प्रैक्टिकल के अंदर ये जो आपके सिलेबस में चेंज किया गया है, परिवर्तन किया गया है, इस परिवर्तन का हम कुछ समय लगेगा, एक दो दिन का हम विश्लेषण करेंगे और विश्लेषण करने के बाद बहुत जल्दी आप लोगों को बता दिया जाएगा कि कौन से चैप्टर्स में से न्यूमेरिकल आने की संभावना है, जो कि फिजिक्स में बच्चों को बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो पहले हमें इस पूरे सिलेबस का ये जो सिलेबस रखा गया है, क्योंकि पहले कुछ चैप्टर्स जो हटाए गए थे उनमें से भी न्यूमेरिकल पूछे जाते थे, अब वो चैप्टर तो हटा दिए गए हैं, तो उनकी जगह किसी दूसरे चैप्टर में से न्यूमेरिकल आने की संभावना रहती है। तो आप इन सारी एंट्री को अपनी बुक की जो इंडेक्स दे रखी है वहां पे एंटर कर लें और ट्वेल्थ क्लास का पूरा फिजिक्स का सिलेबस पढ़ने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और आप सभी से अनुरोध है, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और आपका जो भी सुझाव है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखें। अपने सभी फ्रेंड्स के साथ वीडियो का लिंक है वो शेयर करना ना भूलें। आज के सेशन में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।